हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं गौरव एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल jai exam में। तो आज की ये वीडियो UP उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ और इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस सभी के लिए इंपॉर्टेंट है और लास्ट तक बने रहे। आपके बहुत सारे सवाल हैं, जैसे क्या अभी भी आ, मौका है उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ दो बैच बन सकती है, उस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ बता दें मीटिंग में क्या हमारे लिए भी कुछ बात की गई, उसके साथ साथ बता दें एक आखिरी मौका क्या है उस पर भी डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ जो चौदह हज़ार स्टूडेंट जा रहे हैं उनके मन में भी काफ़ी सवाल है कि जेटीसी लिस्ट कब तक आएगी, कब तक हमारा आमद होगा। और उसके साथ साथ बता दें पीएससी अभ्यर्थियों ने लगाया भेदभाव का आरोप, इस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ बता दें एक लास्ट मौका है क्या है उसको भी बताएंगे कि जैसा कि आपको पता है विवेक सर की आपकी जो पद यात्रा थी उसको रोक दिया गया है, जिसमें आपको प्रशासनिक कारणों या फिर उनके तबीयत के ख़राब होने के कारण ऐसा किया गया है। तो उस पर भी बात करेंगे कि अब क्या करना है हमें। तो वीडियो में लास्ट तक बने और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये सारे अपडेट सभी लोगों तक पहुंच पाएँ और हम अपनी आगे की रणनीति को बता सकें, बना सकें। सबसे पहला सवाल काफ़ी स्टूडेंट्स के मन में है कि क्या उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ का जो है अभी भी दो बैच बन सकता है। तो मैं दो बैच बनने की बात करूँ, जब तक जब तक इनकी आरटीसी स्टार्ट ना होगी, लगभग तीन नवंबर को शायद इनकी आरटीसी स्टार्ट होने वाली है, काफ़ी अपडेट भी देख चुके होंगे, तब तक हमारा प्लान जो है, हमारा जो है प्रयास करते रहना है हमें, क्योंकि आरटीसी होने के बाद ही आपका कुछ भी नहीं होगा। आरटीसी से पहले अगर जो हमें करना है तो ही कर सकते हैं, अदरवाइज अभी उनका जो है आरटीसी स्टार्ट हो जाता है, विभिन्न सेंटर पे चले जाएंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करना रहेगा। तो यदि उनको स्टार्ट हो जाएगा ट्रेनिंग या फिर उनकी पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी तो बीस से यदि आपको कोई गुमराह कर रहा है कि दिसंबर में जाएंगे सेकेंड में, ऐसा कुछ नहीं है, बीस से कोई नहीं जा सकता, क्योंकि यदि उनकी पढ़ाई स्टार्ट हो गई होगी तो बीच में ले जाके कोई भी आपकी आरटीसी बीस से नहीं करा सकता है, या फिर ये चीज़ आपको केवल और हमारे जो है प्रयासों को कम करने के लिए किया जा रहा है। तो आप उन बातों को ना ध्यान दें। उसके साथ साथ बता दें चौदह के स्टूडेंट जो है चौदह हज़ार स्टूडेंट जेटीसी लिस्ट के बारे में पूछ रहे हैं। जैसा कि मैं पहले भी बताया था आपको, पच्चीस तारीख के बाद यानी लगभग पच्चीस से तीस के बीच में आपको जेटीसी लिस्ट देखने को मिल जाएगी। जैसा कि अभी आपका एल और जो आपका चरित्र वेरिफिकेशन था उसमें आपको देख पा रहे होंगे, ये आपका एटा का जो है खबर है, इसको मैं पढ़ के सुना देता हूँ, आप घबराएं ना। जब आपका मेडिकल हो गया तो आप अपना काम आपका ख़त्म हो गया, आप जो भी करना है वो आपको प्रशासन को, जो भी बोर्ड को करना है वो अपना करेगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, स्थापना उत्तर प्रदेश लखनऊ के पद संख्या इतना में आरक्षी पुलिस एवं आरक्षी पीएससी के पदों पर सीधी भर्ती अक्टूबर दो हज़ार अठारह के अंतर्गत अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों का चयन सत्यापन प्रपत्र हेतु दिनांक चौदह नौ दो हज़ार बीस को आपको प्रेषित करते हुए निषेध किया गया था कि संबंधित अभ्यर्थियों के चयन सत्यापन समय से पूर्ण कराकर दो दिवस के अंदर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, किंतु एक सप्ताह से अधिक का समय व्यतीत हो जाने के कारण अभ्यर्थियों का चयन सत्यापन पूर्ण कर उपलब्ध नहीं कराया गया। यह स्थिति अत्यंत खेदजनक है। अतः आपसे पुनः निर्देशित किया जाता है कि आपके थानों के लिए प्रेषित किए गए अभ्यर्थियों के चयन सत्यापन पूर्ण करने हेतु लौटती डाक से अपने अपने सर्किल कार्यालय के माध्यम से स्थानीय अभिसूचना इकाई के माध्यम से उपलब्ध कराकर सुनिश्चित करें। इसमें किसी प्रकार का विलंब न किया जाए। प्रकरण में उच्च अधिकारियों द्वारा प्रतिदिन जो है प्रगति ज्ञात की जा रही है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो चौदह हज़ार स्टूडेंट घबराए ना, अब आपका मेडिकल समाप्त हो गया तो आप घर पर रहें, आराम से रहें, थोड़ा बहुत घूम फिर लें, आपका जो है काम खत्म है। जो भी करना है वो प्रशासन बोर्ड अपना करता रहेगा। उसके साथ साथ बता दें कि जैसे कि आपको पता है इक्कीस तारीख को मोड में, बोर्ड में मीटिंग भी हुई और आपको बता दें विवेक सर की जो है आप देख पा रहे होंगे पदयात्रा को प्रशासनिक कारणों से रोका भी गया है और आपको बता दें कि उनकी तबीयत भी काफ़ी गड़बड़ हो गई थी, ख़राब हो गई थी, तो इसलिए उनको जो है पदयात्रा को रोक दिया गया। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर देख पा रहा होगा फोटो। उसके साथ साथ मैं बता दूँ आपको कि उनका मैं आप जो आप जाएंगे उनके चैनल पर एग्जाम्पल उनके आप जो है कम्युनिटी टैब में भी जाके देख सकते हैं। उनका जो है मैसेज आया था कि किसी कारणों से क्या प्रशासनिक कारणों उनकी तबीयत सबसे ज़्यादा ख़राब हो गई। तो हमारा अब ईश्वर से यही प्रार्थना है और सभी लोग यही प्रार्थना करें कि जल्द से जल्द विवेक सर की तबीयत अच्छी हो। तो अब उसके साथ साथ आपके लोगों के मन में काफ़ी ये डाउट्स होगा कि आपका 24 तारीख का प्लान है उसको क्या होगा, तो उस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ बता दें आपको 21 तारीख को जो आपके भर्ती बोर्ड में मीटिंग हुई थी उसमें क्या हमारी बातों को किया गया था, क्या हमारी बातें रखी गई थी, इस पर भी टॉपिक पे बात करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। jai exam यूट्यूब चैनल हमेशा से आपका साथ देता रहे और आगे भी आपका साथ देता रहेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बात कर लेते हैं आपका। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये एग्जाम पूर्व कम्युनिटी टैब में पड़ा था, आप देख सकते हैं। आप सभी को हमारी तरफ से सूचित किया जा रहा है कि हमारी पदयात्रा प्रशासनिक कारणों एवं विवेक सर की गंभीर तबीयत को देखते हुए स्थगित करनी पड़ रही है। आप सभी को की मांगों को संवैधानिक तरीके से हमेशा उठाते रहेंगे और आगे सरकार तक अपनी मांगों तक पहुंचाने का हर संभव प्रयास करते रहेंगे। आप के सहयोग के लिए कोटि कोटि नमन। जय हिंद, जय भारत। तो जैसा कि मैं बता दूं, विवेक सर ने काफ़ी अच्छा हम लोगों का साथ दिया, प्रयास किया, इसके लिए उनको धन्यवाद। और भगवान से प्रार्थना भी करेंगे कि जल्दी ही ईश्वर उनकी जो है तबीयत को जो है सही करे और जल्दी ही हमारी बातों को रखें। जैसे कि मैं बता दूं आपको 24 तारीख का जैसा कि सभी लोग प्लान बना चुके हैं, तो मैं बता दूं 24 तारीख को आप ज़रूर जाएं। और उसके साथ साथ बता दें यदि जैसा भी एग्जामपुर वाले विवेक सर के जैसा ही गाइडलाइन मिलता है, यदि ट्विटर पे भी काफ़ी स्टूडेंट्स ने भी साथ दिया, आपका पत्र भी भेजा, उसके साथ साथ भर्ती बोर्ड भी दो दो बार गए, लेकिन 24 तारीख को यदि ज़्यादा संख्या में जाते हैं तो ज़रूर हमारी बातों को सुना जाता है। जैसे कि बता दें आपको पीएससी कैंडिडेट लगातार मेहनत कर रहे हैं और गर्ल्स कैंडिडेट भी, और काफ़ी लोग ये मान चुके हैं कि हमारा अब सेकेंड बैच में आ जाएगा, वो अपना आराम से बैठे हुए हैं। जैसा कि आपको बता दें आपको काफ़ी स्टूडेंट्स पीएससी के स्टूडेंट ने भी अपनी बातों को रखा, जिसमें वाकई उनका सत्य भी बात है। जैसा यदि वरिष्ठता सूची की बात करें तो वरिष्ठता सूची में जो इसके नंबर अधिक हैं उनको वरिष्ठता सूची में चौदह हज़ार स्टूडेंट्स में लाया गया, लेकिन वरिष्ठता सूची को यदि फॉलो किया गया है तो क्या पीएससी के स्टूडेंट्स के अधिक नंबर नहीं है? उनके भी लगभग आपके एक सौ इक्यानवे बानवे से ऊपर लगभग पाँच सौ के आसपास स्टूडेंट्स हैं, क्या वे वरिष्ठता सूची में नहीं आएंगे? तो ये काफ़ी जाति पीएससी वाले स्टूडेंट्स के साथ साथ हो रहा है। उसके साथ साथ गर्ल्स कैंडिडेट को भी लगभग अट्ठाईस सौ नब्बे गर्ल्स कैंडिडेट को जाने के लिए बोला गया था।
लेकिन सात सौ अड़तीस गर्ल्स कैंडिडेट्स ही जा रही हैं तो उनके लिए भी ये काफ़ी है। तो सभी लोगों को यूनिटी बनाकर एक साथ लड़ेंगे तभी कुछ ना कुछ होगा। चलिए बात को बता दें, इक्कीस तारीख को जो मीटिंग हुई उस मीटिंग में क्या हुआ उसका भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि इक्कीस तारीख को मीटिंग था तो मीटिंग में मीटिंग में भर्ती बोर्ड के विभिन्न अध्यक्षों से उनकी मीटिंग हुई, जिसमें सीएम साहब ने सभी लोगों से आपका भर्ती प्रक्रिया के बारे में जाना, भर्ती प्रक्रिया के बारे में पूछा कैसे क्या चल रहा है। तो नो डाउट पुलिस विभाग में जब से सीएम साहब बने हैं तब से बहुत अधिक वैकेंसी आई है और लगभग हुई भी है। लेकिन एक लाख सैंतीस हज़ार की बात जो की जा रही है वो सरासर गलत है। यदि एक लाख सैंतीस हज़ार की वैकेंसी पूरी हो चुकी है तो मैं आपको एक लाख सैंतीस हज़ार में ही बता दे रहा हूँ कि इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में लगभग बावन सौ तिरपन सौ सीटें खाली हैं। उसके साथ साथ पैंतीस हज़ार उससे पहले भी जो गए उसमें भी लगभग दो चार पाँच हज़ार सीटें खाली होगी। ऐसा नहीं है कि सभी लोग चले गए होंगे। उसके साथ साथ बता दें उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में अभी एक भी स्टूडेंट्स की जो है आरटीसी स्टार्ट नहीं हुई, ट्रेनिंग पे नहीं गई, लेकिन हमारी भर्ती एक लाख सैंतीस हज़ार आपका पूर्ण करने की बात की जा रही है, ये सरासर गलत है। और मैं बता दूं आपको कि उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में भी अगर इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में अगर बावन सौ सीटें खाली तो नो डाउट इसमें भी छः हज़ार के आसपास सीटें खाली होगी। यदि छः हज़ार और पाँच ग्यारह हज़ार उसमें भी दो तीन हज़ार जोड़े तो लगभग एक सैंतीस में आपके कितने स्टूडेंट कराए जाएंगे। लेकिन उनका मानना यही है, और सीएम साहब को भी क्या पता है उनकी बातों को, दस विभाग हैं उनके पास, उनको तो यही पता है कि हमने वैकेंसी निकाला, वैकेंसी को पूर्ण किया, ट्रेनिंग करा रहे हैं और उसके लिए प्रयास कर रहे हैं, तो वही है। लेकिन हमारी बातों को उनके यहाँ सच सच चीज़ों को बताने के लिए, चाहे इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस के स्टूडेंट्स हैं कि बताएँ के लिए, हमारी आवाज़ को उठाने के लिए ज़रूर भर्ती बोर्ड या फिर जैसे भी ट्विटर अभियान भी आगे अगर चलाया जाता है विवेक सर के संज्ञान में यदि वो बात करते हैं तो उनका भी हमें लास्ट तक साथ देना है। उसके साथ साथ बता दें, यदि आपको चौबीस तारीख का भर्ती बोर्ड जाने का प्लान बन चुका है तो ज़रूर जाएँ, ज़रूर अपनी बातों को रखें और बताएं कि अभी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में एक भी स्टूडेंट नहीं गया और एक लाख सैंतीस हज़ार वैकेंसी को पूर्ण करा दिया गया, तो ऐसा ऐसे कैसे चलेगा। तो हमें अपनी बातों को ज़रूर लगातार इसी प्रकार उठाते रहेंगे और इसी प्रकार एक्टिव रहेंगे। और मैं चलिए सबसे पहले पीएससी के स्टूडेंट्स के लिए जो आपने प्रयास किया, अखबार में, हिंदुस्तान अखबार में भी निकला, विभिन्न न्यूज़पेपर में उन्होंने अपनी बात को रखी और उन्होंने अपनी बात को रखने के बाद आप ही जो है कम स्टूडेंट्स होने के बाद भी उन्होंने अपनी बातों को जो अखबार में निक, निकलवाया। तो इसलिए यही जोश, यही उमंग आपको सभी स्टूडेंट्स के अंदर यदि होता है, पैंतीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ चौदह हज़ार स्टूडेंट को छोड़कर यदि चौदह हज़ार स्टूडेंट्स भी देख रहे हैं तो ज़रूर साथ दें, ताकि जल्द से जल्द सभी स्टूडेंट जो है ट्रेनिंग पे जाएं और सबकी J T C R T C समय से स्टार्ट हो, क्योंकि इतने दिनों तक मेडिकल को बचा के रखना किसी के लिए जो है काफ़ी मुश्किल है। तो यही है कि सभी लोग जरूर साथ दें। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख पा रहा होगा, UPP उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ कांस्टेबल भर्ती पीएससी के अभ्यर्थियों ने लगाया भेदभाव का आरोप। तो चलिए मैं बता देता हूं, जैसा कि यदि वरिष्ठता सूची की बात की जा रही है, देख पा रहे होंगे वाराणसी की जो है इक्कीस तारीख की डेट की आपकी जो है हिंदुस्तान की अखबार की कटिंग है। मैं हमेशा ऑथेंटिक और प्रूफ के साथ रेट देखता हूँ। आप ई पेपर में जाके देख सकते हैं। अभ्यर्थियों ने लगाया भेदभाव का आरोप, मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपका। उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ सिपाही भर्ती के पीएससी अभ्यर्थियों ने भर्ती बोर्ड पर भेदभाव का आरोप लगाया। परिणाम घोषित होने के छः महीने बाद ट्रेनिंग न कराने से नाराज अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री से गुहार लगाई है। आरोप है कि उनकी मेरिट जो है अधिक होने के बाद भी उनका नंबर आया है। तो इसी प्रकार हमें जो है अपनी बातों को रखते रहना है। जैसे कि पीएससी स्टूडेंट्स ने भी अपनी एनर्जी को दिखाई है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इक्कीस तारीख की मीटिंग के बाद ये सीएम साहब का है, आप भर्ती आयोग रिक्त पद पर तेज़ी से भरें। तो ये तेज़ी से भरने के लिए कहे जा, कहा जा रहा है। ज़रूर हमने हमें अपनी बातों को भर्ती बोर्ड अध्यक्ष और सीएम साहब तक पहुंचाने के लिए यदि भर्ती बोर्ड जाने का प्लान है तो ज़रूर जाएं। उसके साथ साथ यदि आगे भी ट्विटर अभियान को चलाया जाना के लिए बोला जाता है तो ज़रूर हमें बढ़ चढ़ के इस ट्विटर अभियान में भी भाग लेना है, ताकि यदि जो है आरटीसी स्टार्ट हो जाती है उसके बाद हम कुछ नहीं कर पाएंगे और लगभग आपके सात से आठ महीना बैठना ही पड़ेगा। उसके साथ साथ ये चार चरणों की बात की
भी हो जाता है तो लेकिन यदि ऐसे ही चलता रहा तो चौदह चौदह स्टूडेंट करके चार चरणों में की जाएगी और हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमें सभी लोगों को अपना यूनिटी बना के चलना है, या फिर चाहे वो गर्ल्स कैंडिडेट्स हों, चाहे पीएससी कैंडिडेट्स हों, या फिर जो भी बचे हुए सिविल कैंडिडेट्स हैं वो भी ध्यान दें। ऐसा नहीं कि उन्होंने मान लिया कि चलो अब हमारा अगला चरण में आ जाएगा, कोई ज़रूरी नहीं। यदि हम एक होते हैं तो सभी लोगों का जो है दो चरणों में ही ट्रेनिंग कंप्लीट की जा सकती है। तो चलिए यही बताना था वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। jai exam इसी तरह आपका सपोर्ट करता रहे, करता रहेगा। और चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक्स फॉर वॉचिंग।